तो हम अंसू और पूजा करनी हैं तो लेक्स करते हैं अंसू मंदिर के अंदर नहीं गया है क्योंकि जादे भीड़सा को बच्चा दब भी सकता है तो इसके वज़ा से हम इसको जाने नहीं दिये तो ठीक है अब यहां से देखें जो भी आता हम आपको दिखाते हैं तो है गाइज गुद मॉर्निंग कैसे आप लोग आसा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे स्वस्त होंगे और अपने अपने जिन्दगी में मस्त होंगे तो आज का व्लोग काफी सांदार धमाकेदार और जवरदस्त होगा तो मेरे वीडियो में आन तक देबूर बने रहे हैं दोस्त अभी टाइम हो गया है पांच बज कर 41 मिनट तो देखे हम लोग नहादो के रेडियो हो गया है रात कल ही आ गये थे हम लोग बडावर तो बडावर में बावा बास्किनाथ का मंदिर है देखे पहाड का पूरा मदिर दिखा रहे हैं तो वहीं पे चलते हैं और सब्सक्र hypocrisy oniese और समय साधाए थीं करावर धार जोसनी तो ठीक हैं हम सुरू करते हैं या तो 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 इह सकते हो तो काफी बीड है और सब लेकर अपना अपना है अंदेकि गावबारा कुछ बसके हमारे लेसLuc क्रेक्टर से आये और यह क्रमारा वाइक है थे हम अपना बाइक से आये थे क्रियंका जी के साथ और पूरा हम देखें आपको देखाते हैं कि देख सकते हैं कि कितना लोग है तो काफिए यहाँ पर मेलवागा हुआ है तो चलिए-चलते है और उपर बावा सकी को लुटिदा पास जाके और पूरा दृषम आपको दिखाएंगे ठीक है तरो ठीक है वीडियो में हम तक जरूर बने रही तो काफी मजा आएगा याज अगर वीडियो और स्कीब कर देंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा तो वीडियो को पूरा जिरूर देखिए तो आपको यहां आने में कोई दिक्कत परिसानिया आपको नहीं होगी धन्मे आद तो यह देख सकते हैं तो चलिए धीरे धीरे हम जहां से चाहरते हैं सीड़ी ओहां तक हम जाते हैं और उसके बाद हम आपको पताएंगे कि कैसे तो यह देख सकते हैं काफी लोग जाके आ हैं और काफी लोग हम लोग मतलब मम्मी हमारी पहले जा चुकी थी हमको समान देखना पड़ा तो और सोचे कि वो सब रात में चली गए थी तो फिर हमको लगा कि कि मतलब कि रात दिन में थोड़ा वीडियो का क्वालिटी अच्छा एगा तो इसी वादा से हम लोग रूप गए और दिन में चलाई का यात्रा सुरू कर दिन तो ठीक है क्रवे की एड़ा लझ कर दो कि वो हमें एड़ा सा इत्तिक कर दो कि वोगला है Żona जब एंदůराट अना Eld showed up तो एधे ईंसु को अपना सर भालिए है कंदा पे चलने में कोई दिख्कत परिषानी नहीं हो तो भीड ज्णा उतना नहीं है तो दिरे धिरे और यॉर रखिए यह दखिए पिरियंका जी भी साथ में है तो चलिए चलते हैं और यह दखिए समान सारा दुकान बगेरा है तो यहां पर फरिदारी बगेरा भी कर सकते हैं कि मिना बजार भी लगवा तो यहीं से सकते हैं सारा यात्री आगे से हम सरु सुरूं करते हैं नों डिक्टा कितना बाबाई यह दैख लिए तो कापि अच्छा लग रहा है अभी चलने मैं अह सकते हैं पूरा बड़ा बड़ा सुड़ी है तो अच्छा लगेगा कोई दिक्कत परिशानी नहीं होगी कहीं कहीं पर समता ना जाला में से ना या जुत में इंगें तो आई अधी है कि चले ना हम प्रिव नय तो कहीं कहीं पर देखिए नेम्बू शिकन्जी का जो रास होता है वह देखे पिला रहा है और सब यात्री ओं का सेवा कर रहा है और यह देख सकते हैं यहां पर मतलब भंडारा जैसा है और यई दरेखिए भंडारा हो रहा है देख सकते हैं, पूरा दुंगान सब कर रहे हैं आखंड टिर्टन जैसा होता है, न वहोई सही राष्ते में तो रास्ते में काफी अच्छा अच्छा दृस्न से मिलेगा और ये देखिए यात्रियों को बैटने के लिए ये देख सकते हैं पुलिस सारा सुरक्षा है तो ये देखिए पूरा हम आपको चारों तरफ का द्रिश दिखाते हैं तो देखिए लोग और यही देखिए गेट है और यही गेट से हम परवेश करेंगे तो यहां से मुंख ट्रैकिंग शुरू होता है मतलब सुझी और यह देख सकते हैं बहुत सा पब्लिक आ रहे हैं और जा रहे हैं तो देख सकते हैं पूरा एकदम से पूरा मापोद्रिष दिखाते हैं काफी लोग देखें कुछ लोग दौड के भी चाहर रहे हैं हलाकी दौ कि देखें अन्सु ही बूलने लगा है चलो बूलो अन्सु चलो खिली काफी ठकावट है ने अन्सु ठक गया ओप तो हाँ कि अधिए पाहाड पर कितना अच्छा मुर्ती एक दम जो था ने पत्थर में अथी चित्रत किया गया है निर्मित किया गया है ए देख सकते हैं पूरा कितना याति आ रहा है तो देखें हो हाँए बखेख लिए पुझना को पीच से हैं इसके बेड़ा से तो एदेखिए बस बैल है और भागवान भूले नाथ का सवारी इसको बोला जाता है तो उसी का लोग पूजा कर रहे हैं इधर देखिए जो भीच्छा मांगने वाले लोग होते हैं देखिए पूरा पूरा यहां से मतलब मंदिर के पास देखिए जो प्रेकिंग होता है ना मंदिर के पास पहुंचने वाला तो इसके आगे से देखिए कितना ज्यादा दिखाए देख रहा है, अलाकि धीरे धीरे अब हम लोग मंदिर के पास पहुंची रहे हैं, यह थीक है, मन्दिर के पास पहुंचने के बाद जल लेंगे तो यह देख सकते हैं, जल ले रहा है और बीस का भी देता है और पचास का भी देता तो जो मन है वो आप ले सकते हैं तो हम लोग जल लेके अब चलते हैं सिधे मंदिर में देखे मंदिर का सिधी है तो धीरे धीरे देखे चल चड़ेंगे हलाकि जो पेर है उससे मंदिर दिखाई नहीं पर रहा है तो यह देख सकते हैं पूरा मंदिर काम आपको दिरीज दिखाते हैं और काफी बीड था तो हम तो जल ढार दियें लेकिन प्रियंका जी थोड़ा लाइन में लगें और यह देख सकते हैं यहाँ पर आपको जल बगेरा खुल पती जो भी है सारा मिल जाए तैक सकते हैं कितना भील लगा हुआ है आप ते Are someone मंदिर का द्रिश कुर्ण एंक है हम आपको दिखाते हैं अ की डीक सकते अ के यह पूरा मंदिर का द्रिशि refuse देख सकते हूं कि देख सकते हैं अंदर तो लिक जाने में भी नहीं बनेगा तो ठीक है कि आरा चलिये नप जी चलते रहे हैं तो आफ साइड काट के अथी हो ये कि देख सकते हैं तो इड़िशन के दो ठीक है तो डेका जाने में भी नहीं देख सकते हैं तो यह देख सकते हैं यहां पर मतलब धरम साला बज़रा भी है तो आप आके आराम भी कर सकते हैं स्वीज़ें मंदिर से दर्षन करने के वाद लेकिन हम सीधे अपने लोगों के पास है तो यह दर्षन हो गया है तो अब आसु को लेकर हम सीधे अब चलते हैं जहां से हमने आत्रा सुरूं किया था वहीं और हम इंतिजार कर रही होगी तो ठीक है दोस्त आप भी आ सकते हैं अराम से कोई धिकत को परेसानी नहीं होगा और अब बीर आराम से बावा अबाशाह्यम का दर्सण कर सकते हैं, तो ठीक है, धनने buen तो देख सकते हैं परसाद यहां पराइब तो परसाद हम लिये Michalak और बूर को सब्दी औरबरा है जerता के वे सब्सक्राइब आगार और कन्यार्श exactamente जा तो стало कि लोग आये हुएं तो जम चलते हैं अब घर हो देख सकते हैं दर्शन करने के बाद स både थाथ ना भना किए पिखाते यह देख सकते हैं चुला और काफी जगा देख सकते हैं कि चो ला जल रहा है और हम लोग खाना नहीं खा एंगे हम ममी और प्रियंका जी क्योंकि गारी से आये हैं इसके वज़ा से आये सब देखिए मेरा इसी से तो काफी अच्छा लगता अगर आपको कभी जिन्दगी में मौका मिले तो जरूर आए बावा सिधनात का दर्शन जरूर किजिए यहां से देखिए पहाड़ परमंदिय है यहां से तो द्रीश नहीं आ सकता है यह देख सकते हैं हालका हालका पता चल रहा है तो ठीक है आप भी आ सकते हैं और हमारा वीडियो देखिए आपको पूरा पता चल जाएगा कैसे आना है तो ठीक है धन्यवाद है कि देख सकते हैं इतली बनवा रहा है गयां थऐधि पर आपन तो कहीं सीफ़े अपना घर कहेंता उपना तै एक तो फाइनली गाइज घर पहुंच गया है तो काफे दूख था गर्मी लग रहा था गाड़ी तीन चार घंटा चलाएं लगता है तो ठीक है असानी से पहुंच तो दोस्त घर आ गए है तो देखिए पिरियंका जी चाय बना रही है हमाले लिए एक लेमन टी और एक देखिए दूद बाला चाप तो यह देख सकते हैं दोस्त हमारा आज का खाना है सलाद और रोटी तो ठीक है एक खाले तेंज तो फाइली गाइज हमारा खाना पिना हो गया है आसा करता हूं दोस्त कि आप लोग भी खाना खाली होंगे तो पुजा करके आए तो गाले चलाएं चार हंटा तो काफी ठग गये थे तो सवें तो साम हो गया था तो ही आज यही खाना खा रहे हैं तो ठीक है अगर आपको हमारा ब्लोग अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो ठीक है आज के लिए इतना है जय इन जय भारत बंदे मात्र झाल झाल